हेलो फ्रेंड्स सीमा स्मार्ट किचन में आप सभी का स्वागत हैं आज हम बनाने जा रहे हैं आलू कुल्चा जो बहुत टेस्टी बनता है और बहुत इजी है आए बनाते हैं आलू कुल्चा बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप मैदा वन टेबल स्पून दही और थोड़ा सा नमक नमक स्वाद अनुसार ले सकते हैं एक कप गर्म पानी, ड्राइ यीस्ट और चीनी कुल्चे की स्टॉफिंग के लिए हमें चाहिए दो बॉइल आलू मैश की हुवे, एक हरी मिर्च बारिक कटी हुई, लाल मिर्च, चाट मसाला, हरा धनिया बारिक कटा हुआ और नमक स्वाद अनुसार सबी चीज़े आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, कम जाला। तेल या फिर बटर आप कुछ भी ले सकते हैं उसके उपर लगाने के लिए और वैसे ना भी लगाए तो भी कुल्चा अच्छा ही बनता है। सबसे पहले हम गर्म पानी में ड्राइ इस्ट और थोड़ी सी चीनी डाल देंगे। उसे मिला देंगे और धाक के दस मिनट तक के लिए रख देंगे। इस्ट एक्टिव हो जाएंगा अब इसे मैदे में मिला देंगे। साथ हम दही और नमक भी इसमें डाल देंगे। आपके आटे में जितनी इस्ट आ है उतना ही डालिए ज्यादा मट डालिए नहीं तो बहुत ज्यादा गीला हो जाएगा। इसमें पूरा डाल देना पड़ेगा। अभी आटे में थुड़ा कम पढ़ रहा है। इसमें दही भी मिला देंगे। दही फ्रेश लेंगे तो जला अच्छा बनेगा। पुल्चा हम तवे पे बना रहे हैं। बहुत इजी बन जाता है और बहुत अच्छा बलता है तवे पे। कि देखिए कितना गिला है। इसे इसी तरह का गिला होना चाहिए। अभी हम इसे सेट होने के लिए रखेंगे। तो यह फूल के अच्छा हो जाएगा। इसे ढाक के आदे घंटे के लिए रख दीजिए अभी ये हाथ में बहुत स्टिक हो रहा है बाद में सही हो जाएगा जब तक ही सेट हो रहा हैं अंदर की स्टफिंग तयार कर लेंगे मैश की हुए आलू में हरी मिर्क, चाट मसाला, नमक, हरा धनिया और लाल मिर्च सभी डाल देंगे और मिला लेंगे आप इसके बदले पनीर भी भर सकते हैं वो भी अच्छा लगता है पर आलू पुल्चा बहुत टेस्टी लगता है आटा फूल के तयार हो गया है अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और फिर से इसको एक बार ठीक कर लेंगे इस बहुत जादा इस्टीक हो रहा है अभी तेल लगाएंगे तो अच्छे से हो जाएगा इतने आटे में लगभग तीन कुल्चे तयार होंगे बड़े सा इसकी अब इसके हम तीन अलग-अलग हिस्से कर लेंगे आप चाहे तो छोटे-छोटे चार भी बना सकते हैं अब हात में सुखा मैदा लगाईए और जिस पर आप बेल रहे हैं उस पर भी थोड़ा सा सुखा मैदा लगा लीजे और जो हमने लोई तेयार की है आटे की उस पर मैदा लगा लीजे और उसे अच्छे से फैला लीजे अब इसमें स्टॉफिंग करेंगे आलू की अच्छी बड़ी स्टॉफिंग लालिए छोटी नहीं डालिए नहीं तो टेस्ट नहीं आएगा अलू का कि अब इसे सब साइट से बंद कर दीजे और ऊपर से हाथ से चिपका दीजे मैदा लगाईए और इसे हाथ से भी बेल सकते आप दबा दबा के नहीं तो बेलंस कर लीजे जैसा भी आपको इजी लगे पर कहीं से खुला नहीं रहना चाहिए सब साइट से अच्छे से बंद हो जाना चाहिए देखें यह हाथ से भी इजी ली हो रहा है क्योंकि इसका आटा बहुत अच्छा तैयार हो गया है अब इस पर थोड़ा सा पानी या फिर तेल लगा लीजे इसके उपर हमें हरा धनिया बारिक कटा हुआ और लाल मिश लगानी है यह आप लगाएंगे तो यह दिखने में बहुत अच्छा लगेगा और टेस्ट तो अच्छा आए गई और दूसरे तर तवा गर्म होने रख द तेल लगा दीजे और हमारे कुल्चे डाल दीजे और धाग दीजे लो मीडियम फ्लेम रहने दीजे लगबक 30 सेकंड के बाद इसे पलट देना है और दोनों तरब से इसे अच्छे से से लेना है और सेकते समय इसमें आप बटर लगा सकते हैं या फिर ना लगाएं तेल भी टेस्टी लगता है देखिए फूल रहा है बढ़ा हो गया अएक दम तैयार बीजी आलू कुलुचा तैयार है इसे बटर के साथ या फिर किसी सबजी के साथ सब किजे या फिर इसे ऐसे ही खाई यह बहुत यह तेस्टी बना है आईए इसे सर्व करते हैं इसी तरह से सबी स के सर कीजिए रेसिपी को ट्राइ कीजिए लाइक कमेंड और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राब करना मत बुलिए मिलते हैं नए रेसिपी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए